हे दोस्तों, आप सभी का जो है आज के इस नए वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में हम यहाँ पे देखने वाले हैं DURATION के बारे में, Modified Duration के बारे में, एंड यहाँ पे हम देखेंगे PV 01 क्या होता है। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे बात करते हैं DURATION का मतलब क्या है। DURATION, अगर हम DURATION को जो है यहाँ पे MACULAY Duration भी कहा जाता है, तो ये क्या मेजर करता है। अगर हम इस ये अगर हम इसके मेजरमेंट की बात करें तो ये यहाँ पे जो है प्रेजेंट वैल्यू के टर्म्स में बताता है कि आपने जो भी इन्वेस्टमेंट यहाँ पे किया है, लाइक फॉर एग्जांपल अगर आप कोई भी इन्वेस्टमेंट करते हो BOND में, तो वहाँ पे आपको जो है कूपन्स मिलते हैं, वहाँ पे आपको इंटरेस्ट रेट मिलता है। तो आपके प्रेजेंट वैल्यू के बेस पे, प्रेजेंट वैल्यू के टर्म्स में आपका जो इन्वेस्टमेंट है उसको कितना टाइम लगेगा उस पर्टिकुलर इन्वेस्टमेंट, इनिशियल इन्वेस्टमेंट को रिकवर करने के लिए, वो आपको DURATION बताता है। ओके, तो DURATION को आप ये भी कह सकते हो कि पेबैक पीरियड आपका यहाँ पे क्या होगा BOND को, कि जो ब्रेक इवन तक पहुँच सके, और ये भी आप कह सकते हो कि उसको कितना टाइम लगेगा टू अपने जो ओन परचेस प्राइस पे किया है उसको पे करने के लिए। Okay, so duration in simple words कि आपकी प्रेजेंट वैल्यू के टर्म्स में आपने जो भी पैसा निवेश किया है उसको रिकवर करने में कितना टाइम लगेगा, तो वो आपको DURATION बताता है। ओके, तो हम इसको जो है एक एग्जांपल के पॉइंट ऑफ व्यू से समझ लेते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे एक सिनारियो है आपके पास। तो अगर आप देखोगे यहाँ पे सिनारियो कुछ इस तरीके से है कि एक BOND है जिसका दो साल का यहाँ पे मैच्योरिटी है और कूपन है टेन परसेंटेज। उसका जो करंट प्राइस जो है that is hundred and one point seven nine, और यहाँ पे जो कैश फ्लो की अगर हम बात करें वो है टू ईयर यील्ड का बिंग नाइन परसेंटेज। ओके, तो यहाँ पे जो यील्ड है that is nine percentage और कूपन जो है वो टेन परसेंटेज है। तो एक बार अगर आप इस सिनारियो को देखेंगे तो यहाँ पे आपको पता चलेगा कि फेस वैल्यू जो है that is hundred, यहाँ पे बेसिक इन्फॉर्मेशन आपके पास है। फेस वैल्यू जो है that is hundred, coupon जो है that is ten percent annually आपका आपको चार्ज होता है। और यहाँ पे अगर इसको हम सेमी एनुअली देखना चाहेंगे तो फाइव परसेंट होगा। ओके, मैच्योरिटी जो है वो दो साल की है, बट यहाँ पे याद रखिए कि यहाँ पे जो भी आप कूपन पे करने वाले वो है सेमी एनुअली के बेस पे। ओके, सो मैच्योरिटी जो है that is two years, तो आपके जो टाइम होंगे, जो टाइम पीरियड आप कह सकते हो that is for four time. Okay, यहाँ पे यील्ड कितना आपको मेंशन किया है नाइन परसेंटेज, तो सेमी एनुअली के बेस पे कितना होगा फोर पॉइंट फाइव ज़ीरो परसेंटेज। तो ये बेसिक जो है इन्फॉर्मेशन आपके सामने यहाँ पे स्क्रीन पे है। तो चलिए अभी इसको हम थोड़ा सा और डिटेल में देख लेते हैं। तो अगर मैं यहाँ पे इसको थोड़ा सा और डिटेल में करूँ तो यहाँ पे आपके पास टाइम पीरियड, कैश फ्लो। अभी कैश फ्लो कैसे आया, ये यहाँ पे मैंने चार ही क्यों लिखा है, because यहाँ पे इसका जो मैच्योरिटी जो है वो दो साल का है और यहाँ पे जो भी आपको कूपन मिलने वाले हैं वो हाफ ईयरली है। सो आप कह सकते हो जो टाइम टाइम पीरियड जो है वो हाफ ईयरली है और टू ईयर को अगर हम करेंगे so that will become four time period. Okay, अभी इसके बाद हम थोड़ा और आगे बढ़ते हैं। कैश फ्लो, यहाँ पे कूपन कितना मिल मेंशन किया है, टेन परसेंट एनुअली, बट अगर ये हाफ ईयरली में यहाँ पे होगा तो क्या होगा, so ten percent of hundred is nothing but ten rupees, half yearly में करेंगे सो फाइव रुपीज़। सो पहले time five, second five, third time five और फोर्थ ईयर में आपको आपका प्रिंसिपल जो है फेस वैल्यू हंड्रेड रुपीज़ मिल जाएगा, प्लस आपको इंटरेस्ट जो है कूपन जो है वो, वो यहाँ पे मिल जाएगा, that is hundred and five. अभी हम यहाँ पे प्रेजेंट वैल्यू जो है वो कैसे निकालते हैं वो हम यहाँ पे देखेंगे। तो प्रेजेंट वैल्यू निकालने के लिए सबसे पहले आपको कैश फ्लो जो है that is your cash flow, उसको आप डिवाइड कर दीजिए। uh, जो फॉर्मूला है that is one, जो हमने कल I guess present value and future value के वीडियो में देखा था कि uh, आप कैसे present value and future value में वन uh, एक फार्मूला होता है कि one plus one plus one divided by one plus R bracket में और रेज टू एन, तो वही फार्मूला आपका यहाँ पे भी लगेगा। तो जो आपका कैश फ्लो है that is cash flow divided by one plus आपका rate of return. Rate of return कितना होगा, four point five zero percentage. तो आपका यील्ड कितना है, फोर पॉइंट फाइव जीरो का। ओके, पावर टाइम पीरियड क्या होगा, फर्स्ट। तो ये फोर पॉइंट सेवन एट है, आप इसको फिर स्ट्रेच, इसको फिर ड्रैग कर लीजिए। ओके, और यहाँ पे है price present value of time weighted cash flow. Okay, तो ये present value time weighted cash flow क्या है, इसका मतलब ये है कि आपको जो आपका जो पैसा यहाँ पे रिकवर होने वाला है उसको कितना टाइम पीरियड लगेगा, क्या उसको वन हाफ ईयर लगेगा या वन ईयर लगेगा, वन एंड हाफ ईयर लगेगा या टू ईयर लगेगा, तो वो आप यहाँ से PV of time weighted cash flow से निकाल सकते हो। इसका जो फॉर्मूला है वो क्या होगा, इसका फॉर्मूला है that is four point seven eight multiplied by time period. Okay, और इसको फिर जो है आपको क्या करना है, इसको आपको ड्रैग करना है। यस, यहाँ पे एक छोटी let me just correct this, यहाँ पे आपको क्या करना है, ये जो ई फिफ्टीन जो है ये आपका यहाँ पे इसको आप कांस्टेंट कर दीजिए। अगर आप कांस्टेंट नहीं रखेंगे you you will get the wrong answer. देखिए, ओके, अभी मुझे ये present value of cash flow जो है उसका मुझे सम निकालना है। सो सम, तो ये आपका present value of cash flow हो गया। अभी इसके बाद आपको क्या ढूंढना है, यहाँ पे आपको ढूंढना है ये टाइम वेटेड कैश फ्लो, तो इसका भी आपको सम निकाल दीजिए।
So this is what that, uh, this is price value of time weighted cash flow. अभी मुझे यहाँ पे क्या ढूंढना है, मुझे ये ढूंढना है कि number of period, duration of duration number of period, मुझे वो ढूंढना है। तो कैसे ढूंढ पाऊंगा मैं इसे, काफ़ी सिंपल है। इसका जो फॉर्मूला है that is this divided by price, present value of cash flow. So present value of cash uh, present value of time weighted cash flow divided by present value of cash flow. तो यहाँ पे ये इसका आंसर है three point seven nine, three seventy nine point two eight divided by hundred and one point seven nine. Okay, तो यहाँ पे आपको आंसर जो मिलेगा that is three point seven two. Okay, अगर मैं इसको राउंड अप करूँगा तो ये आंसर आपको कुछ थ्री पॉइंट सेवन थ्री मिलेगा। मतलब क्या कि इसको थ्री पॉइंट सेवन थ्री का टाइम पीरियड लगेगा, उसके जो इन्वेस्टमेंट है उसको प्रेजेंट वैल्यू में जो हमने देखा उसको रिकवर करने में थ्री पॉइंट सेवन थ्री का टाइम पीरियड लगेगा। तो अगर हमने यहाँ पे जो है ये टाइम पीरियड जो है वो ढूंढ लिया है, अभी हमें क्या ढूंढना है, अभी हमें ढूंढना है इसका कि इसको कितना साल लगेगा। ओके, तो इसके साल के लिए यहाँ पे क्या करना है हमें, तो इसका भी एक फॉर्मूला है। तो इसका जो फॉर्मूला है वो कुछ इस तरीके से है। अगर आपको ढूंढना है DURATION इन ईयर्स, अगर आपको ईयर्स में ढूंढना है तो इसका जो फॉर्मूला होगा वो कुछ इस तरीके से है, duration number of period divided by number of years. क्या है, नंबर ऑफ ईयर्स। तो यहाँ पे आप कह सकते हो कि जो मेरा जो DURATION नंबर ऑफ दिस ये है उसको divided by number of year कितना होगा, दो। यहाँ पे कैसे, यहाँ पे मेंशन ऑलरेडी किया मैच्योरिटी दो साल का है। सो यहाँ पे जो है that is number of year is two. तो आपको जो यहाँ पे आंसर मिलेगा that is duration in years. तो आपका जो DURATION होगा आपके प्रेजेंट वैल्यू को, प्रेजेंट वैल्यू पे इन्वेस्टमेंट को रिकवर करने के लिए वो होगा one point eight six years. Okay, इसका जो टैग होगा that is one point eight six years. Okay, so I hope यहाँ तक सभी को क्लियर होगा। सो, अगर आपको कुछ भी डाउट है एक बार आप वापस रिवाइंड कर दीजिएगा, आपको आइडिया आ जाएगा।
इसके बाद जो नेक्स्ट चीज़ हम यहाँ पे देखेंगे that is something called as modified duration. Okay, तो अभी तक तो हमने जो है वो हमने देखा यहाँ पे MACULAY DURATION के बारे में, अभी हम Modified Duration के बारे में देखेंगे। Modified Duration क्या है, एक ऐसा ये मॉडिफाइड वर्जन है MACULAY DURATION का। तो यहाँ पे क्या होता है कि यहाँ पे अगर वन परसेंटेज चेंज होता है इंटरेस्ट रेट पे, तो उस पे उससे आपके वैल्यू ऑफ सिक्योरिटी पे कितना इम्पैक्ट होगा, वो कितना चेंज होगा, वो आप ये Modified Duration से आइडेंटिफाई कर सकते हो। ओके, सो चलिए इसके बारे में, इसका भी एक फार्मूला है अगर आपको Modified Duration ढूंढना है तो। तो ये हम इसी के एग्जाम्पल के साथ यहाँ पे कंटिन्यू करेंगे। तो यहाँ पे हम देखने वाले हैं Modified Duration. So Modified Duration के लिए यू, यू, आपको जो है दो चीज़ों के पता होना चाहिए। सबसे पहले DURATION इन ईयर्स, जो मैक्यूले जो है वो सबसे बेस होगा यहाँ पे DURATION इन ईयर्स के लिए आपका जो, जो आप कह सकते हो कि आपका जो, जो फॉर्मूला में आपको जो पहली चीज़ चाहिए that is Macaulay's duration, that is 1.86 years. Okay, तो इसको मैं सिर्फ 1.86 कर देता हूँ सो that identify करने में ईजी हो जाए। ओके, और दूसरा यहाँ पे आपको चाहिए इसका जो फॉर्मूला है that is duration in years divided by, यहाँ पे आपको चाहिए rate of interest, rate of yield कह सकते हो, और यहाँ पे जो पेमेंट हो रही है कूपन्स की उसका जो, uh, जो फ्रीक्वेंसी है वो, तो नंबर ऑफ रीपेमेंट्स एक साल के बेसिस पे। ओके, तो यहाँ पे रेट ऑफ यील्ड क्या है, नाइन परसेंटेज, तो नाइन परसेंटेज को I can write like this zero point zero nine, और यहाँ पे जो है आप कह सकते हो number of repayment per year, एक साल में हम कितना हमें रीपेमेंट्स हो रहा था, दो बार। तो अगर आपको Modified Duration ढूंढना है so that would be 1.86 divided by 1 plus ये जो आपका यहाँ पे आप कह सकते हो, जस्ट अ सेकेंड, अभी यहाँ पे आपको चाहिए 1 divided by 1 plus number rate of yield और इसका रेट ऑफ यील्ड, और उसके बाद आप इसे डिवाइड कर दीजिए दो के साथ। Okay, so you will get the answer that is 1.05। तो अगर आप इसे डिवाइड करेंगे तो आपको एमडी मिल जाएगा। <coughs> So that is one point seven seven. अगर इसको राउंड ऑफ करेंगे तो you will get the answer of one seven, one point seven eight. So ये क्या है, ये आपका एम डी है। एम डी क्या है, एम डी मीन्स जो है आप कह सकते हो Modified Duration. मतलब अगर आपके एक परसेंटेज यहाँ पे चेंज होता है तो यहाँ पे जो है आपके एक परसेंटेज इंटरेस्ट रेट में चेंज होता है तो इससे आपके जो वैल्यू होगा सिक्योरिटी में उस पर वन पॉइंट सेवन एट जो है यहाँ पे परसेंट तक का इम्पैक्ट हो सकता है। सो DURATION जो है वो प्राइमरीली आप कह सकते हो उसका जो यूज़ है वो है सेंसिटिविटी देखना BOND MARKET का, मतलब जो प्राइस है बॉन्ड का उसके इंटरेस्ट रेट के साथ। तो जितना ज़्यादा यहाँ पे जो है आप कह सकते हो DURATION होगा उतना ज़्यादा यहाँ पे इम्पैक्ट हो सकता है। सो फॉर एग्जांपल मान लीजिए कि एक बॉन्ड है जो पंद्रह साल का बॉन्ड है जिसका ऑलरेडी एट इयर्स जो है कंप्लीट हो चुका है, अभी रिमेनिंग यहाँ पे सेवन इयर्स बचे हैं और कुछ रीज़न से यहाँ पे मान लीजिए इंटरेस्ट रेट यहाँ पे एक परसेंट से बढ़ गया, तो यहाँ पे क्या होगा कि आने वाले सात साल में यहाँ पे एक परसेंटेज का जो है सात साल मतलब एक परसेंटेज बढ़ा इंटरेस्ट का, तो यहाँ पे यहाँ पे आप कह सकते हो जो इम्पैक्ट होगा वो सेवन इयर्स का पर ईयर वन परसेंटेज मतलब सात साल के सात परसेंटेज तक का जो है यहाँ पे इम्पैक्ट हो सक होगा। सो, आप कह सकते हो कि जितना लंबा DURATION होगा उतना ही बॉन्ड पे उसका बिगर इम्पैक्ट होता है। So higher the maturity higher the impact you can see over there. अभी इसके बाद एक लास्ट चीज़ जो हम यहाँ पे देखेंगे that is P V zero one. Okay, ये PV 01 क्या है? तो P V zero one is nothing but आपका जो आपका जो प्रेजेंट वैल्यू जो है उसको आप जो है उसको बेसिस पॉइंट पे जो है हम जो कैलकुलेट करते हैं that is P V zero one. Okay, so P V zero one जो है मैं आपको इसके बारे में एक छोटा सा एक इंट्रोडक्शन देता हूँ कि it's like it describe the actual change in price. मतलब अगर कोई भी यील्ड में अगर एक बेसिस पॉइंट एक बेसिस पॉइंट चेंज होता है तो उससे बॉन्ड के प्राइस में कितना चेंजेस होगा वो यहाँ पे पी जो है आपको PV 01 जो है डिस्क्राइब करता है। अभी याद रखिए hundred basis point, okay, hundred basis point मतलब होता है वन परसेंटेज। कितना होता है? One percentage. तो अगर वन बेसिस पॉइंट होगा इसका मतलब क्या हुआ? Zero point zero one percentage. Okay, तो यहाँ पे वही जो है मेंशन करना है। अभी यहाँ पे याद रखिए कि इसमें भी जो है इसके भी कैलकुलेशन है। तो अभी हमें जो है एग्जांपल Modified Duration जो मिला that was one point seven eight, मतलब एक परसेंटेज अगर इंटरेस्ट रेट चेंज होता है तो उसके जो वैल्यू ऑफ सिक्योरिटीज़ जो होगा वहाँ पे one point seven eight percent तक का जो है इम्पैक्ट हो सकता है। ओके, तो यहाँ पे अगर हम इसको जो है ये पर्टिकुलर जो है प्रेजेंट वैल्यू जो है उसको अगर हम वैल्यू टर्म्स में यहाँ पे डिफाइन करें तो one point seven eight उसको आप मल्टीप्लाई कर दीजिए जो उसका करंट मार्केट प्राइस है उसके साथ। तो उसका करंट मार्केट जो प्राइस हमने देखा था that was hundred and one point seven nine, okay, तो वो आपको यहाँ पे मेंशन करना है और डिवाइडेड बाय हंड्रेड जो उसका फेस वैल्यू है। ओके, तो यहाँ पे आप जो है इसका आंसर ढूंढ पाएंगे। तो वन पॉइंट एट वन, तो ये वन पॉइंट एट वन हमें क्या बता रहा है, ये वन पॉइंट एट वन हमें ये बता रहा है कि अगर यहाँ पे आपका जो है आपका जो बॉन्ड है उसका यील्ड में अगर ये आपका जो प्रेजेंट वैल्यू जो है वो क्या बता रहा है कि अगर एक बेसिस पॉइंट बढ़ता है तो यहाँ पे कितना इम्पैक्ट होगा बॉन्ड के प्राइस पे, क्या चेंज होगा, वो आपको प्रेजेंट वैल्यू डिस्क्राइब करते हैं। तो यहाँ पे आप कह सकते हो कि वन पॉइंट एट वन जो है वो एक वन पॉइंट एट जो है वो एक एक्चुअली पैसे में है। सो, अगर जो है कोई भी बॉन्ड, अगर ये Modified DURATION वाला जो यहाँ पे है वन पॉइंट सेवन एट का जो है उसका यील्ड कितना था, नाइन परसेंटेज। ओके, तो अगर ये नाइन परसेंटेज का जो यील्ड वाला जो बॉन्ड था वो नाइन से अगर हो जाता है नाइन पॉइंट फाइव परसेंटेज, तो आपका जो बॉन्ड होगा तो ये यहाँ पे कितना था, नाइन परसेंटेज था, और नाइन से कितना हो गया, नाइन पॉइंट फाइव परसेंटेज। ओके, तो यहाँ पे डिफरेंस कितने का है, zero point, zero point five का यहाँ पे डिफरेंस है। तो यहाँ पे आपको क्या होगा कि अगर आपका जो बॉन्ड जो पहले आप कह सकते थे कि hundred and, hundred and one point seven nine का उसका जो मार्केट वैल्यू था, तो उसके प्राइस पे कितना इम्पैक्ट होगा, उसके प्राइस पे आप कह सकते हो कि ज़ीरो पॉइंट फाइव जो उसका यहाँ पे डिफरेंस है उसको मल्टीप्लाई करना है आपको जो यहाँ पे पैसे मिले वो, that is one point eight. Okay, वो वन पॉइंट एट आपका यहाँ पे डिफ-, जो है वो आपके डिफरेंस है। ये आपका, ये आप, ये आपका जो है यील्ड में जो चेंज होता है उसके बारे में है। ओके, और यहाँ पे आपको क्या दिया है, यहाँ पे आप कह सकते हो कि ये डिफरेंस है। तो अगर आप इन दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपको क्या मिलेगा, पॉइंट नाइन। ओके, पॉइंट नाइन का मतलब क्या, अगर आपका यील्ड यहाँ पे ज़ीरो पॉइंट फाइव से बढ़ता है, ओके, तो आपका जो प्राइस है वो इससे इतना घट जाएगा। Okay, this is zero point zero nine basically. Okay, ये क्या है, ये ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो नाइन है, ये वन पॉइंट एट पैसे है ना, that is why. तो यहाँ पे this is nothing but it is zero point zero nine. तो यहाँ पे क्या होगा, ये ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो नाइन जो है यहाँ पे डिडक्ट हो जाएगा।
तो यहाँ पे आपको जो आंसर मिलेगा hundred point hundred and one point seven. तो ये क्या है, this is nothing but your, आप कह सकते हो कि आपका प्राइस। तो यहाँ पे हम प्राइस जो प्रेजेंट वैल्यू जो है यहाँ पे आप क्या कर सकते हो कि अगर आपके बेसिस पॉइंट इंटरेस्ट रेट में कुछ चेंजेस होता है तो उसके आपके मॉडिफाइड जो DURATION वाला जो है उस पर क्या इम्पैक्ट होगा। तो अगर मान लीजिए कि जब भी हमने देखा nine point five nine point nine percentage का जो था वो कभी था, वो hundred and one point seven nine पे था। तो अगर इंटरेस्ट रेट बढ़ जाता है नाइन से आप कह सकते हो कि नाइन पॉइंट फाइव परसेंटेज हो जाता है, तो बॉन्ड का वैल्यू क्या होगा, बॉन्ड का वैल्यू जो है hundred and one point seven nine से हंड्रेड एंड वन पॉइंट सेवन हो जाएगा। सो I hope आप सभी को यहाँ पे समझा होगा। तो ये जो है this is nothing but your interest, ये नौ percent, nine point five percent, these are your interest, और ये जो है ये आपका डिफरेंस है यहाँ पे। ओके, ये क्या है, ये आपका डिफरेंस है यहाँ पे। तो अगर आप इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे you will get the answer of zero point nine. Okay, और ये जो नाइन पैसे यहाँ पे आपको मिले हैं ये जो है वन पॉइंट एट पैसा है। ओके, वन पॉइंट एट पैसे। सो अगर वन पॉइंट एट पैसे को अगर आप मल्टीप्लाई करेंगे पाँच के साथ, अ, मतलब जो है पाँच के साथ यहाँ पे आप मल्टीप्लाई करेंगे, you will get the answer of zero point zero nine. और अगर आपका यील्ड बढ़ता है प्राइस ऑफ the bond गिरेगा, और अगर आपका बॉन्ड बढ़ता है, अगर आपका यील्ड कम होगा तो प्राइस बढ़ेगा, और अगर आपका यील्ड बढ़ता है तो प्राइस गिरेगा। वन मोर टाइम, अगर आपका यील्ड बढ़ता है प्राइस गिरेगा, और अगर आपका यील्ड कम होता है प्राइस बढ़ेगा। Okay, so it's a inverse relation. Yield increase होगा प्राइस डिक्रीज होगा, और अगर यील्ड डिक्रीज हुआ प्राइस इंक्रीज होगा। Okay, so they have the inverse relation जो हमने पिछले कई वीडियो में बताया आप सभी को। सो I hope आप सभी को यहाँ तक का ये जो वीडियो है वो समझ में आया होगा। सो, अगर आप सभी को जो है आप नए हो इस पर्टिकुलर चैनल में, so please give your likes to this particular video, और हम जो है आपके लिए ऐसे ही रोज़ नए वीडियोस लाते रहेंगे। तो आप सभी का जो है वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।